हेलो दोस्तों, आज है चार अगस्त और चार अगस्त की करंट अफेयर के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी। और ये जो संडे आने वाला है, संडे में हम वीक की करंट अफेयर का क्विज करेंगे, तो जो वीक की करंट अफेयर है आप उसको रिवाइज कर सकते हो। साथ ही साथ में जो दस तारीख आने वाली है, दस अगस्त को, दस अगस्त को हम क्या करने वाले हैं, दस अगस्त को हम जुलाई मंथ की करंट अफेयर का भी क्विज करेंगे। तो जो जुलाई मंथ की करंट अफेयर है आप उसको भी रिवाइज़ कर सकते हो। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, तीन अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो तीन अगस्त को पूरे भारत में हृदय प्रत्यारोपण दिवस मनाया जाता है, हृदय प्रत्यारोपण दिवस। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जो हृदय है वो किसी एक शरीर से निकाल करके वो किसी दूसरे शरीर में डाल दिया जाता है। ये जो प्रत्यारोपण है इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसप्लांट, यानी हार्ट ट्रांसप्लांट डे। तो किसी एक शरीर से हृदय को निकाल करके किसी दूसरे शरीर में डाल दिया जाता है। और यह दिवस तीन अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है? यह दिवस तीन अगस्त को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि तीन अगस्त को भारत ने अपना पहला हृदय ट्रांसप्लांट किया था। तीन अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में भारत ने जो दिल्ली में स्थित एम्स अस्पताल है उसने अपना पहला हृदय ट्रांसप्लांट किया था, यानी किसी एक मरीज का जो हृदय है वो किसी दूसरे मरीज में डाल दिया था। बलगरी के वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बलगरी की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? बलगरी। तो ये एक इटली की कंपनी है और इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है प्रियंका चोपड़ा जोनास। तो ब्रांड एम्बेसडर का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि इसके जितने भी प्रोडक्ट आते हैं, इसके जितनी भी चीज़ें आती हैं, उनका प्रचार प्रसार कौन करेंगे? उनका प्रचार प्रसार करेंगे प्रियंका चोपड़ा जोनास। जैसे कि आप इनके हाथ में ये अंगूठी देख सकते हो, तो ये इनके हाथ में जो ये रिंग है, तो इस तरह से ये बलगरी के उत्पादों का उपयोग करेंगी और इसका ऐड करेंगी। तो ये एक इटली की कंपनी है, तो आप इसको याद कर सकते हो। और इसकी कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं? बलगरी की चीज़ें आती हैं, जैसे ज्वेलरी इसकी आती हैं, इसकी घड़ियाँ भी आती हैं और इसके जो डियो यानी जो सुगंध होते हैं वो भी इसके आते हैं। और प्रियंका चोपड़ा के बारे में आप ये बात भी जान सकते हो कि ये यूनिसेफ सद्भावना राजदूत हैं, यूनिसेफ सद्भावना राजदूत हैं ये। के टू पर चढ़ने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? तो के टू इस पर चढ़ाई किसने की है? इस पर चढ़ाई की है सहरोज काशिफ ने।
सहरोज काशिफ ने के टू पर चढ़ाई की है। ये जो के टू है ये दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और दुनिया की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट के बाद ये दूसरे नंबर की दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है के टू। और इस पर चढ़ाई किसने की है? इस पर चढ़ाई की है सहरोज काशिफ ने। और इन्होंने मात्र 19 वर्ष की उम्र में ही इस पर चढ़ाई की है। और ये किस देश के रहने वाले हैं? ये पाकिस्तान के रहने वाले हैं। सहरोज काशिफ पाकिस्तान यंगेस्ट माउंटेनर्स, तो ये पाकिस्तान के रहने वाले हैं और इन्होंने के टू पर चढ़ाई की है। निम्नलिखित में से कौन हाल ही में म्यांमार के प्रधानमंत्री बने हैं? तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो म्यांमार की सेना है, जो म्यांमार की सेना है, जो सेना के चीफ हैं वो म्यांमार के प्रधानमंत्री बने हैं और उनका नाम है मिन आंग लाइंग, मिंग आंग लाइंग। तो ये म्यांमार के प्रधानमंत्री बने हैं। जैसे इससे पहले म्यांमार में सरकार जो थी जिसका चुनाव किया गया था, यानी जो सरकार थी वो चुनाव के बाद बनी थी, लेकिन इन्होंने क्या करा, ये जो सेना के चीफ हैं इन्होंने उस सरकार को हटा दिया और हटाने के बाद ये खुद म्यांमार के प्रधानमंत्री बन गए हैं और इन्होंने म्यांमार पर दो साल तक का आपातकाल लगा दिया है। चलिए म्यांमार के बारे में जान लेते हैं। म्यांमार भारत का पड़ोसी देश है और यह एशिया महाद्वीप का देश है। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है न्याय पीडा और यहाँ की मुद्रा है कियात। यहाँ की मुद्रा क्या है? कियात। और यहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं मिन आंग लाइंग। जो म्यांमार है इसका प्रारंभिक नाम था बर्मा, तो अब इसका नाम बदल करके म्यांमार कर दिया गया है। टोक्यो ओलंपिक में महिलाओं की ट्रिपल जंप में नया विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो यह विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है यूलीमार रोजास के द्वारा, यूलीमार रोजास के द्वारा। और इसके बारे में समझ लेते हैं कि ट्रिपल जंप होती क्या है। तो ट्रिपल जंप का मतलब है जैसे ये हमारे पास ये ट्रैक है, तो ट्रैक पर क्या होगा, जैसे इन्होंने पहली छलांग लगाई इस तरह से, ये फिर इनकी दूसरी छलांग और फिर ये इनकी तीसरी छलांग। तो इन्होंने इस तरह से ट्रिपल जंप यानी तीन छलांग में नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया है, यानी सबसे अधिक दूरी तय की है। तो इन्होंने कितनी दूरी तय की है? इन्होंने तीन छलांग में पंद्रह पॉइंट छः सात मीटर की दूरी तय की है और इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था वो पंद्रह पॉइंट पाँच जीरो मीटर का था। तो आप इनका नाम याद कर सकते हो, यूलिमार रोजास, ये वेनेजुएला की रहने वाली हैं, वेनेजुएला।
टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुषों की 100 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो जो 100 मीटर की रेस है उसमें स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया है? तो यह स्वर्ण पदक जीता गया है जैकब्स के द्वारा, लेमेंट मर्सेल जैकब्स। तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। और क्या आप इनके बारे में जानते हो, उसेन बोल्ट के बारे में? तो क्या आप ये सोचते हो कि क्या इन्होंने स्वर्ण पदक नहीं जीता इस बार? देखो, ये जो हुसैन बोल्ट हैं, इन्होंने 2016 के रियो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। उससे पहले 2012 के लंदन ओलंपिक में भी स्वर्ण पदक जीता और उससे पहले 2008 के बीजिंग ओलंपिक में भी स्वर्ण पदक जीता। तो इन्होंने तीन लगातार बार ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। तो इन्होंने इस साल स्वर्ण पदक क्यों नहीं जीता? देखो, इन्होंने इस साल स्वर्ण पदक इसलिए नहीं जीता क्योंकि इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है, ये रिटायर हो चुके हैं, तो इसकी वजह से ही इन्होंने स्वर्ण पदक नहीं जीता है। और ये जो हुसैन बोल्ट हैं, इन्होंने 100 मीटर और 200 मीटर, 100 मीटर और 200 मीटर की दौड़ में लगातार तीन ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। तो ये काफ़ी प्रचलित और काफ़ी फेमस व्यक्ति हैं। तो आप इनका नाम याद कर लीजिए, मर्सेल जैकब्स। तो इन्होंने 100 मीटर में स्वर्ण पदक जीता है। और महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में किसने स्वर्ण पदक जीता है? महिलाओं में इनका भी नाम आप याद कर लीजिए, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है Elaine Thompson Herah, Elaine Thompson Herah. NISAR उपग्रह इसरो और कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी मिलकर लॉन्च करेगी निसार उपग्रह? तो आप यहाँ पर देख सकते हो निसार उपग्रह, और आप इसकी ये छतरी सी इस तरह की देख सकते हो जो बहुत ही बड़ी है आकार में। और नीचे की तरफ ये जो नीले रंग का है ये क्या है? ये है पृथ्वी। तो ये है निसार उपग्रह। तो इसको भारत की इसरो और अमेरिका की नासा मिलकर के लॉन्च करेंगी 2023 में। और यहाँ पर देखो निसार जो है इसकी फुल फॉर्म जान लेते हैं। देखो एन का मतलब है नासा, आई का मतलब है इसरो, नासा इसरो, एस का मतलब है सैटेलाइट, तो नासा इसरो सैटेलाइट, और ए का मतलब है अपर्चर, ए का मतलब क्या है? अपर्चर, और आर का मतलब है रडार। तो ये एक तरह से रडार की तरह कार्य करता है और इसको नासा और इसरो के द्वारा 2023 में लॉन्च किया जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि ये जो सैटेलाइट है ये क्या करेगी, ये पृथ्वी के विभिन्न भागों की फ़ोटो लेगी और उन फोटो की सहायता से ये जानने की कोशिश करेगी कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी की स्ट्रक्चर में क्या चेंज हुआ है। जैसे पृथ्वी पर समय समय पर बदलाव होता रहता है, क्योंकि गर्मी की वजह से जो बर्फ़ है, बर्फ़ वाले जो जैसे अंटार्कटिका है या आर्कटिका है, वहाँ पर जो बर्फ़ है वो पिघलती रहती है। तो जो पृथ्वी की स्ट्रक्चर में जो चेंज होता रहता है उसी का ही ये स्टडी करेगी निसार उपग्रह। तो चलिए अब हम नासा और इसरो के बारे में जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले नासा के बारे में जान लेते हैं। यह अमेरिका की स्पेस एजेंसी है और इसकी फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है और इसके प्रशासक कौन है? Bill Nelson. और अगर हम इसरो की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी और इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? विक्रम साराभाई। और इसके निदेशक यानी डायरेक्टर कौन है? के सिवान। और इसरो का मुख्यालय है बेंगलुरु, कर्नाटक के अंदर। टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुष एकल टेनिस में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो यह स्वर्ण पदक जीता गया है, यह जीता गया है अलेक्जेंडर ज़्वेरेव के द्वारा, अलेक्जेंडर ज़्वेरेव के द्वारा, जो जर्मनी के रहने वाले हैं। और आप इनके बारे में ही जानते होंगे नोवाक जोकोविच के बारे में, जो काफ़ी फेमस खिलाड़ी हैं और इनको टेनिस का भगवान भी कहा जाता है। ये वर्ल्ड के नंबर वन खिलाड़ी हैं। तो ये इस प्रतियोगिता में हार चुके हैं टोक्यो ओलंपिक में। और ये जो स्वर्ण पदक जीता गया है यह किसने जीता है? अलेक्जेंडर ज़्वेरेव के द्वारा। किस बैंक ने दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना शुरू की है? दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना शुरू की है। तो सबसे पहले हम ओवरड्राफ्ट के बारे में जान लेते हैं। तो जैसे आपके बैंक में, बैंक खाते में दस हज़ार रुपये हैं और अगर आप अपने बैंक खाते से बारह हज़ार रुपये निकाल लेते हो, दस हज़ार रुपये आपके खाते में है और आप अपने खाते से बारह हज़ार रुपये निकाल लेते हो, तो इसका मतलब क्या है? आपने ओवरड्राफ्ट का इस्तेमाल करके दो हज़ार रुपये फालतू निकाल लिए हैं। तो ओवरड्राफ्ट की सहायता से क्या किया जाता है? ओवरड्राफ्ट की सहायता से आप अपने खाते में से अतिरिक्त रुपये निकाल सकते हो। तो ये जो योजना है, यह योजना दुकानदार के लिए शुरू की गई है। तो यह योजना किस बैंक ने शुरू की है? तो यह योजना किस बैंक ने शुरू की है? तो यह योजना H D F C bank ने शुरू की है।
और इसमें जो दुकानदार हैं वो पचास हज़ार रुपये से लेकर के दस लाख रुपए तक का ओवरड्राफ्ट ले सकते हैं, बैंक से वो निकाल सकते हैं इतना अतिरिक्त धन। और जैसे ये जो इतना अतिरिक्त धन निकाल लेंगे तो जैसे यहाँ पर दो हज़ार रुपये अतिरिक्त निकाले गए हैं, दो हज़ार रुपये, तो इन दो हज़ार रुपये पर ब्याज देना पड़ेगा, ब्याज जो है वो बैंक को देना पड़ेगा। तो इस योजना की खास बात क्या है? इस योजना की खास बात यह है कि जो दुकानदार हैं उसको कोई भी गारंटर की ज़रूरत नहीं है और ना ही दुकानदार को कोई भी सिक्योरिटी यहाँ पर जमा करानी पड़ेगी। चलिए H D F C bank के बारे में जान लेते हैं। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। और इसके एम डी और सी ओ कौन है? Shashidhar Jagdishan. Nikol Pashinyan, Nikol Pashinyan किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये आर्मेनिया के राष्ट्रपति बने हैं। चलिए अब हम आर्मेनिया के बारे में जान लेते हैं। देखिए, आर्मेनिया एक एशिया महाद्वीप का देश है। अजरबैजान और आर्मेनिया दोनों एशिया महाद्वीप के देश हैं और इसकी राजधानी क्या है? येरेवान। और यहाँ की मुद्रा है दरम। और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? अर्मेन। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? निकोल पाशिनयन। चलिए मैं आपको आर्मेनिया की लोकेशन दिखा देता हूँ। तो यहाँ ईरान, ईरान के बाद में यहाँ पर यह है आर्मेनिया। तुर्की यहाँ पर पड़ता है तुर्की, और तुर्की के साथ में ही आर्मेनिया अपनी सीमा साझा करता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये सब जितने भी यहाँ पर कलरफुल कंट्री नज़र आ रहे हैं ये सब एशिया महाद्वीप के देश हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस डिजिटल पेमेंट मोड को लॉन्च किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा e rupee, E R U P I, e rupee digital payment mode launch किया गया है। तो इसके बारे में जान लेते हैं क्योंकि इसको समझना थोड़ा सा कठिन है। अगर मैं आपको ये जानकारी नहीं बताता हूँ तो आपको ये समझ में नहीं आएगा। देखो, ई रूपी जो है यह एक वाउचर की तरह कार्य करता है। वाउचर की तरह, यह किसकी तरह कार्य करता है? यह वाउचर की तरह कार्य करता है। अब देखो इसमें क्या किया जाएगा, जैसे सरकार आपको जो एलपीजी सिलेंडर होता है, जो एलपीजी सिलेंडर होता है, अगर उसके रूप में कोई सब्सिडी देना चाहती है तो जैसे अब तो सब्सिडी आपके खाते में आ जाती है। तो जैसे मान लेते हैं तीन सौ रुपये की सब्सिडी आई और उस सब्सिडी की सहायता से आपने जो कुछ और सामान खरीद लिया, जो गैस थी वो गैस तो आपने नहीं खरीदी, लेकिन गैस की जगह पर आपने क्या करा, गैस की जगह पर आपने कोई दूसरा सामान खरीद लिया। तो ख़रीदना तो आपको एलपीजी था, लेकिन आपने कुछ और सामान खरीद लिया, तो इस तरह से तो ये धोखाधड़ी हुई, क्योंकि तीन सौ रुपये आपको क्यों दिए गए थे? तीन सौ रुपये आपको दिए गए थे कि आप एलपीजी ख़रीदें। तो अगर सरकार आपको इस तरह का ई वाउचर दे देती है तो इस ई वाउचर को केवल और केवल एलपीजी लेने के लिए ही यूज किया जा सकता है। यानी अगर सरकार सब्सिडी ई वाउचर के रूप में देती है तो इस ई वाउचर को आप केवल और केवल एलपीजी लेने के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसके बारे में जो अतिरिक्त बातें हैं वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। मैंने इसके बारे में आपको सारी की सारी बातें बता दी हैं, अब आपको ये समझ में आ जाएगा। हाल ही में किस मशहूर फिल्म समीक्षक का चौहत्तर वर्ष की उम्र में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों के चलते निधन हो गया है? तो इनका नाम है राशिद ईरानी। ये कौन है? ये हैं फिल्म समीक्षक। समीक्षक का मतलब क्या होता है? समीक्षक का मतलब होता है आलोचक। आलोचक का मतलब एक तरह से जो बुराई करते हैं, जो क्रिटिक होते हैं। क्रिटिक, क्रिटिक का मतलब बुराई करने वाला। यहाँ पर बुराई करने का मतलब ये नहीं है कि ये फिल्मों की बुराई करते हैं, ये फिल्मों की बुराई नहीं करते, ये उनके बारे में सुझाव, अपना ओपिनियन देते हैं कि आपको इस फिल्म में इस तरह से कार्य करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।